Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं mutton harees की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। दिखने में जितनी मज़ेदार लग रही है, खाने में उससे भी ज़्यादा लाजवाब है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये रेशेदार harees. इसके लिए 250 ग्राम गेहूँ ले लिया है मैंने और इसको ग्राइंडर में थोड़ा सा पल्स कर लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह जो Broken Wheat दलिया मिलता है बाज़ार में 250 ग्राम वो यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से गेहूँ यूज़ करने से ज़्यादा लेसदार मज़ेदार harees बनती है। अब इसको मैंने अच्छे से धो लिया है गेहूं के दलिए का और इसको भिगा लिया है। चार से पाँच घंटे तक हमें इसको भीगने रखना है और दो मुट्ठी हमने उड़द की दाल लेना है और इसको भी भिगा के रख देना है चार पाँच घंटों के लिए। अब देखिए चार पाँच घंटे के बाद में मैं इसको पकाना स्टार्ट कर रही हूँ। देखिए अच्छे से गेहूँ जो है वो फूल गए हैं। अगर आप दलिया यूज़ कर रहे हैं तो उसको एक घंटे के लिए भीगने के लिए रख दें। अब दाल भी मैंने इसमें ऐड कर दी है जो उड़द की दाल थी। अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। सिर्फ हमें दलिए के हिसाब से नमक डालना है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और 500 ग्राम दूध। दूध डालने से जो harees है वो बहुत ही ज़्यादा रिच और क्रीमी बनेगी। अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, लेकिन डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब देखिए अच्छे से मैंने इसको आधे घंटे के लिए पका दिया था। अब दलिया अच्छे से गल गया है, इसे हम ठंडा कर लेंगे पहले। साथ में हम मटन बना लेंगे। तो 600 ग्राम मटन है, ये विथ बोन मटन लेना है क्योंकि बोन वाली harees बहुत अच्छी बनती है, बोन वाले गोश्त की। और हाफ कप oil डाल दिया है मैंने। Two tablespoon ginger garlic paste डाल के हमने मटन को अच्छे से भून लेना है। और साथ में ऐड करेंगे 50 ग्राम Green Chillies, 6 Eilachi, 6 लौंग, क्वार्टर हाफ टी स्पून shah Zeera, एक इंच की Cinnamon Stick, एक टीस्पून black Pepper यानी काली मिर्ची और हाफ टी स्पून Kabab Chini. Kabab Chini ऑप्शनल है लेकिन डालने से harees बहुत ही अच्छी लगती है। टेस्ट के हिसाब से नमक और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर अच्छे से मिक्स करेंगे। harees जो है ईरानी रेसिपी है, इसमें लाल मिर्ची उतनी अच्छी नहीं लगती। आप एक बार हरी मिर्ची में बनाकर देखिए तो आपको हमेशा आपको हरी मिर्ची की harees अच्छी लगेगी। अब मैंने इसमें दो Bay लीफ ऐड कर दिए है और पानी ऐड कर दिया। पानी ऐड करके हमने मटन को बहुत ही अच्छे से गलाना है, यानी हंड्रेड परसेंट मटन गल जाए तब तक हमें गलाना है। देखिए मटन अच्छे से गल गया है और काफ़ी सारा स्टॉक भी है, हम स्टॉक को भी यूज़ करेंगे ग्राइंडिंग करते वक्त। तो अब हम गोश्त को भी ठंडा कर लेंगे। अब देखिए दलिया ठंडा हो गया है तो मैंने इसको ग्राइंडर के जार में ऐड कर दिया है और दलिए को हमने पीस लेना है। साथ साथ में हम इसमें जो हमारा गोश्त का स्टॉक है, मटन स्टॉक भी ऐड करेंगे और थोड़े थोड़े इसमें मसाले भी ऐड कर दें, हरी मिर्ची भी ऐड कर दें, इससे harees जो है स्पाइसी बनेगी। सारा दलिया मैंने पीस कर बर्तन में ऐड कर दिया है और गोश्त को मैश किया है क्योंकि गो, गोश्त मैश हो जा रहा है अच्छे से। अब गोश्त भी अच्छे से मैश हो गया है और दलिया भी अच्छे से पीस गया है। ये बाकी का मटन स्टॉक भी इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसको वापस से स्टोव पर रख कर पका लेंगे।
अब हमने हाई फ्लेम पर कम से कम 20 से 25 मिनट तक ये दोनों गेहूं और गोश्त को पकाना है। इससे क्या होगा, जो गोश्त का फ्लेवर है वो सारा दलिए में आ जाएगा। देखिए 20 मिनट के लिए मैंने पका दिया था, कितनी रेशेदार मज़ेदार ये harees लग रही है। और साथ में इसको हिलाते जाना है, आप इसको छोड़ नहीं सकते, छोड़ देंगे तो नीचे से दाग लग जाएगा। अब मैंने 150 ग्राम ऑयल में प्याज तल ली थी, जो बिरयानी की प्याज होती है वैसा, वो तेल मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और तेल को अच्छे से harees में मिलाते हुए पका लेंगे एक और पाँच मिनट के लिए। तो अब harees अच्छे से अब पक गई है, स्टोव की फ्लेम लो कर दें, अब दम देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे तली हुई प्याज, तली हुई प्याज, सूखे गुलाब के पत्ते, तले हुए काजू, कटा हुआ कोतमीर पुदीना और ड्राई रोज dry rose petals है, गुलाब, सूखी हुई गुलाब की पत्तियाँ आपको हैदराबाद में किसी भी शादियों के सामान मिलने वाली दुकान में मिल जाएगी आराम से। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और स्टोव की फ्लेम लो करके दम दे देंगे harees को एक पाँच मिनट के लिए। ढक दें इसको। तो जो हमने सारी चीज़ें डाली हैं, गुलाब की पत्तियाँ, तली हुई प्याज, काजू, इन सब का फ्लेवर कोतमीर पुदीने का इसमें आ जाएगा। तो बहुत ही मज़ेदार harees बनकर तैयार हुई है। एक बार इस तरीके से आप harees बनाकर देख लेंगे तो आपको फिर कोई भी harees की रेसिपी इंशाल्लाह पसंद नहीं आएगी और ना ही किसी होटल की पसंद आएगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी ये harees की रेसिपी। अब हम harees को सर्व कर देंगे। देखिए कितनी रेशादार, क्रीमी और स्टिकी harees बनकर तैयार हुई है। अब हम इसको सर्व कर देंगे। तो सर्व करने वक्त मैंने कटा हुआ कोतमीर पुदीना, तली हुई प्याज, नींबू, काजू और असली घी डाल दिया है और अब हम इसको सर्व कर देंगे। देखिए देखकर ये कोई नहीं बता सकता कि हमने ये घर हर harees घर पर तैयार की है। तो harees की मज़ेदार रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको harees की रेसिपी पसंद आएगी और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching. जो क्वेश्चन आ रहा था कि दालें और दूसरी दालें डालकर क्यों नहीं बनाई है, तो जो शादियों में harees मिलती है और जो रमज़ान में आपको harees मिलती है उसमें सिर्फ उड़द की दाल ही ऐड की जाती है Broken Wheat के साथ में। आप चाहें तो दूसरी दाल डाल सकते हैं, लेकिन अगर आपको ऑथेंटिक टेस्ट चाहिए तो बस आप उड़द की दाल ही ऐड करें। यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितनी रेशेदार मज़ेदार ये harees बनकर तैयार हुई है।